नमस्कार मैं हूं विरेसिंग आइटियाई के टाक्सों में आपका स्वागत करता हूं दस फरवरी तक ही ग्रिवांसेस डाले जाएंगे दस फरवरी के बाद वराद को बारा बजे ग्रिवांसेस बंद हो जाएगा यह बड़ी खवर दे रहा हूं कि जो ग्रिवांसेस को अभी मजाक में ले रहे हैं या कई लोग यह कह रहे हैं कि ग्रिवांसेस नहीं खुला है कुछ नहीं हुआ है तो यह पोर्टल पर मैं आपको दिखा रहा हूं को आप देख लिजेगा कि लिखा हुआ है कि 10 तारिक तक ही होगा सबूत देना पड़ता है आपको है ना बिना सबूत के आप लोग मानते नहीं हो तो यह देख लेना कि 10 तारिक तक ही है बाकी फिर आप जानू आपका काम चाने एक बार फिर बता दे रहा हूं कई लोग पूछ रहे है अपसेंट या जीरो जीरो रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ है वह है आपके नोडल के अलाबा कोई भी नहीं करेगा और आपको ग्रिवांसेस नहीं डालोगे तो कोई कुछ नहीं करेगा अगर आपने ग्रिवांसेस नहीं डाला तो आप फेल का फेल ही रहोगे जीरो का जीरो रहोगे अपसेंट का अपसेंट ही रहोगे अगर आपका ITI बाला नहीं जा रहा है तो भाईया आप अपने से चले जाओ जाओ वहाँ नोडल के हाँ मिलो हाथ पैट जोडो उनको बताओ आपके टीचर रहते हैं उनको ले करके जाओ ग्रिवांसस अभी वी बूल रहा हम कि अपने से मत डालिये और जो अपने से गलती करके ढाल दिये हैं बहुत सारे लोगों ने उस पे कुछ लिखा नहीं है तो उनको बतादू को उनका ग्रिवांसस पे कुछ नहीं होगा कई बार बता चुका हूँ कि अपने से गलती मत हो रहा है आई टी आई वाले से डलवाईए अगर आई टी आई वाला नहीं डाल रहा है तो किसी टीचर या प्रोफेशनल से मिल करके जानकार आदमी से ही ग्रिवांसस डलवाने की खोशिस करें यह आपको लास्ट मौका है इस यह जो है तो दस तारिक तक टाइम दिया गया परयाप्त टाइम आपके पास बचा वैसे आपको मैं बता दू कि पूरा महीना बरण आपके पास टाइम रहा है रिजल्ट कब निकला है न याद आगे है रिजल्ट कब निकला है आपका और फिर आपका पूरा क्या टाइम प इसलिए बोल रहा हूं कि 29 जनवरी को बहुत सारे जो सेकंड वाले थे न मतलब मने ओल्ड वाले थे जो डाले थे उनका डेटा चला गया मतलब तो अब आपका डेटा आना चालो हो गया अब 10 तारीक के बाद आपका जो रिजल्ट है जो आप लोग बोल रहे हो कि सर अभी के बाद 10 तारीक तक नोडल के लिए खुला है नोडल आपके नंबर को भरेगा और एप्रूबल करके वो सीधे किसको भेदेगा इस्टेट को अब इस्टेट और डीजी टी मिला करके पूरे फरवरी तक ये गेम चलाएंगे इसके बाद रिजल्ट अपडेट होना आपका चालू हो जाएगा ये आप मान के चले लेकिन अभी 10 तारीक तक कोई कुछ नहीं होने वाला 10 तारीक तक सिर्फ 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 नोडल के लिए टाइम है और आज सरी बार हो गए खलित बार दो दिन की छुट्टी है अब आद 3 तारीक हो गए है न तो 3 और 4 दो दिन हटा द जाओ 10 छह दिन आपके पास बचते हैं वर्किंग डेश दिन आपके पास एक हपते बचते हैं तो उसको बीच में आप करवा ले नहीं करवाते हैं तो कोई बात नहीं अभी भी बोल रहा हूं आपके पास टाइम है अगर नहीं जा रहा है आई टी आई वाला तो आप एक्जाम देने का रहता है एक्जाम बाला काड़ अपना ले करके जाए आप ठीक है रोल नंबर वाला ले करके जाए मार्ग सीट ले करके जाए बताइए वहां पे अब देखे आपने कुछ तो किया है तो उसका परिणाम तो आप भोग गेंगे हैना अब लास्ट मौक है अब कुछ भी नहीं हो सकता है अब यह आप समझेए खेल खताओं दस तारिक को खेल खताओं छह दिन बचे हैं ऐसे कमेंट करते रहिए ऐसे करते रहिए ऐसे फोन करते रहिए टाइम बरबात करते रहिए मैं बोल रहा हूं भाईया सो देखना बंद करो भागो जरूरी नह ऐसी बात करवादो अगर इतना भी कर रहा हूं लेकिन आई टी आई वाले वी समय बांषा नहीं करूए सब बचिएगा साफसा बॉल्डाव कर बचिएगा पैसा वैसा दे AREकर के सब चीजे जो चल नहीं है चीजे तो भगवान मालिक है ना तो अभी दस तारीक तक सिर्फ नोडल के हाथ में आपका रिजल्ट है दस तारीक के बाद वो चला जाएगा कहां इस्टेट में चला जाएगा जिसको SPIU कहते हैं वहां उनके उपर रहेगा इसके बाद वो अपडेट करेंगे उसको अपडेट करने के बाद आपका ये मान के चलिए कि लास्ट फरवरी तक में आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा उसके पहले पहले हो जाएगा लेकिन अभी बीच में मत वानगे ठीक है न कितन पहले दिन का टाइम होता है 45 दिन आप लगा लीजिए कब से बता दूं जबसे आपने ग्रिवांस डाला तो दस तारिक से 45 दिन कगर उठाओगे न तो पूरा मार्च चला जाएगा आपका पूरा मार्च चला जाएगा आदा फरवरी चेमाने एक महीना मार्च और 15 दिन औ को पूरी करनी होती है हम लगे हुए हैं कि 28 फरवरी तक ये सारी चीजे हो जाएं जोकि 10 तारिक तक नोडल कर देगा इसके बाद मैं सोच रहा हूं कि 20 तारिक तक के पहले-पहले कम से कम 10 दिन उनको इस्टेट गवर्मेंट को पूरा वो सारी चीजे कर ले इसके बाद रि परड़े कर दे ठीक है अभी यही हो रहा है कि जितनी जा रही परड़े कर दे तो अगर वो 15 तारिक तक भी मैं एक मान डाओं कभी मैं लगा हूं कि 15 तारिक तक में भी स्टेट अगर कर देगी तो आप लोगों को 15 तारिक के बाद मान के चलो 15-16 के बीच में लगना पड़ कि इनका रिजल्ट आएगा तभी तो आगे तो आपका उपगा जब तक रिजल्ट ही नहीं आएगा तो कहां से इक liघां होगा आप यह समझ क therapists वारी चीजों तो माज तक के लिए इतना कलाओंगा तो फिर किसी नहीं मुद्दे पर बात करूँगा तब तक आप लोग अपना द्यान दखिए नमस्कार जय हिन जय भारत नमस्कार मैं सेलेंद्र गुपता डारेक्टर एजी एंटरप्राइज़स डेली से बात कर रहा हूं एजी टेक ब्रांड इसले 15 बर्सों से आईटिय टूल्स की मैनुफेक्शिंग एंड सप्लाई पूरे भारत बर्स में कर रहा है पूरे भारत बर्स में किसी भी स्टेट में NCBT, SCBT, ITI खोलने के लिए संपर करें अधिक जानकारी के लिए नीचे दिये गए नमबर पर संपर कर दन्यवाद